नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की खास खबरों के बारे में। भारतीय रिजर्व बैंक ने गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों को सितंबर 2025 तक कोर वित्तीय सेवा समाधान लागू करने के लिए कहा। विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि वर्ष 2100 तक वनाग्नि में 50 प्रतिशत की वृद्धि होगी, लेकिन इससे निपटने के लिए सरकारें तैयार नहीं। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने ईंट भट्टों पर नई अधिसूचना जारी की। सरकार ने प्रारूप एकीकृत पादप पोषण प्रबंधन विधेयक 2022 प्रस्तुत किया और केंद्र सरकार मणिपुर में विद्रोही समूहों से बातचीत के लिए तैयार है। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। इस अंक की सबसे पहली खबर बैंकिंग क्षेत्र से। भारतीय रिजर्व बैंक ने गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों को सितंबर 2025 तक कोर वित्तीय सेवा समाधान लागू करने के लिए कहा। आरबीआई ने एक परिपत्र जारी किया है। इसमें एनबीएफसीज के लिए कोर वित्तीय सेवा समाधान लागू करना अनिवार्य किया गया है। ये 10 और इससे अधिक fixed point service delivery units वाली मिडिल लेयर और अपर लेयर की एनबीएफसीज होंगी। बेस लेयर और 10 से कम fixed point service delivery units यानी एफपीएसडीयू से युक्त मिडिल लेयर और अपर लेयर वाली एनबीएफसीज के लिए कोर वित्तीय सेवा समाधान अनिवार्य नहीं है। Fixed point service delivery units ऐसे परिचालन स्थान हैं जहां से एनबीएफसीज व्यावसायिक गतिविधियां संचालित करती हैं। कोर बैंकिंग सेवा समाधान बैंकों द्वारा अपनाए गए कोर बैंकिंग सॉल्यूशन के समान है। सीबीएस यानी कोर बैंकिंग सॉल्यूशन बैंक शाखाओं की नेटवर्किंग है। इससे ग्राहक अपने खातों का प्रबंधन कर सकते हैं, साथ ही विश्व के किसी भी हिस्से से विभिन्न बैंकिंग सुविधाओं का उपयोग भी कर सकते हैं। कोर वित्तीय सेवा समाधान के कई लाभ हैं, जैसे कि इसे कहीं भी कभी भी उपयोग किया जा सकता है। ये उत्पादों और सेवाओं से संबंधित डिजिटल पेशकशों एवं लेन देन में निर्बाध ग्राहक इंटरफेस प्रदान करेगा। एनबीएफसीज के कार्यों को एकीकृत करने में मदद करेगा। ये केंद्रीकृत डेटाबेस और लेखा दस्तावेज प्रदान करेगा। ये आंतरिक उद्देश्यों और विनियामक को रिपोर्ट करना इन दोनों मामलों में उपयुक्त प्रबंधन सूचना प्रणाली तैयार करने में मदद करेगा। गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों को कोर बैंकिंग सेवा समाधान के कार्यान्वयन पर तिमाही प्रगति रिपोर्ट प्रस्तुत करनी होगी। एनबीएफसीज की प्रस्तावित श्रेणियों की बात करें तो टॉप लेयर के तहत खाली टॉप लेयर पर्यवेक्षी विवेकाधिकार आता है। अपर लेयर जो कि नई श्रेणी है, इसका बैंक जैसा विनियमन होगा। इसमें चयन प्रक्रिया के माध्यम से लगभग 25 से 30 अपर लेयर वाली एनबीएफसीज होंगी। वहीं आर्बिट्रेज प्लग के तहत मिडिल लेयर वाली एनबीएफसीज होंगी। ये एनबीएफसीज एनडीएसआई और एनबीएफसीज डी के बराबर होंगी और बेस लेयर वाली एनबीएफसीज एनबीएफसीज एनडी के बराबर लेकिन हजार करोड़ रुपए की ऊपरी सीमा के साथ होंगी।
अगली खबर जलवायु परिवर्तन और उसके प्रभावों से जुड़ी हुई है। विशेषज्ञों ने ये चेतावनी दी है कि वर्ष 2100 तक वनाग्नि की घटनाओं में 50 प्रतिशत की वृद्धि होगी, लेकिन इससे निपटने के लिए सरकारें अभी तैयार नहीं हैं। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम और ग्रिड अरेंडल ने spreading like wildfire the rising threat of extraordinary landscape fire शीर्षक से एक नई रिपोर्ट प्रकाशित की है। इस रिपोर्ट के अनुसार जलवायु परिवर्तन और भू उपयोग परिवर्तन वनाग्नि की घटनाओं को और गंभीर बना रहे हैं। साथ ही इस रिपोर्ट में पहले अप्रभावित रहे क्षेत्रों में भी वनाग्नि की चरम घटनाएं होने और इन घटनाओं में वैश्विक वृद्धि की आशंका जताई गई है। इस रिपोर्ट में टिप्पणी की गई है कि वनाग्नि की प्रवृत्ति में बदलाव देखा गया है। जलवायु परिवर्तन और भूमि उपयोग एवं भूमि प्रबंधन प्रथाओं में परिवर्तन हुआ है, जो कि वनाग्नि के प्रसार, तीव्रता, अवधि और सीमा को प्रभावित कर रहे हैं। इसके अलावा आर्कटिक उष्णकटिबंधीय वन, उष्णकटिबंधीय सवाना आदि जैसे क्षेत्रों में वनाग्नि की घटनाएं बार बार होंगी। वनाग्नि की घटनाओं में वर्ष 2030 तक 14 प्रतिशत तक और वर्ष 2100 तक बावन प्रतिशत तक वृद्धि होने का अनुमान है। इसके अलावा रिपोर्ट में कहा गया है कि संयुक्त राष्ट्र सतत विकास एजेंडा 2030 के लिए वैश्विक वनाग्नि जोखिम को कम करना एक आवश्यक घटक है। ये आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए सेंडाई फ्रेमवर्क और पारिस्थितिक तंत्र पुनर्स्थापन पर संयुक्त राष्ट्र दशक के लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए भी आवश्यक है। आपको बता दें कि रिपोर्ट में इनके प्रभावों पर भी प्रकाश डाला गया है, जैसे कि वैश्विक कार्बन चक्र पर इसके प्रभाव पर रिपोर्ट में ये कहा गया है कि पीठ भूमि और वर्षा वन जैसे पारिस्थितिक तंत्र स्थलीय कार्बन के विशाल भंडार के रूप में कार्य करते हैं। ऐसे पारिस्थितिक तंत्र में आग लगने से वायुमंडल में बड़ी मात्रा में CO2 उत्सर्जित होती है। इससे वायुमंडलीय तापन में बढ़ोतरी होती है। व्यक्तियों, समुदायों और राष्ट्रों पर इसके गंभीर आर्थिक प्रभाव होंगे। इसके अलावा रिपोर्ट में स्वास्थ्य पर इसके प्रभाव के बारे में भी बताया गया है। रिपोर्ट में ये मेंशन किया गया है कि दहन से उत्पन्न धुएं के कण और विषैले उत्पाद श्वसन प्रणाली को नुकसान पहुंचाते हैं, साथ ही हृदय वाहिनियों को भी प्रभावित करते हैं और तंत्रिका संबंधी विकारों के जोखिम को भी बढ़ाते हैं। इसके अलावा वनाग्नि वन्यजीव मृत्यु दर में वृद्धि और मृदा अपरदन का कारण बनती है, साथ ही जलग्रहण क्षेत्र की कार्यप्रणाली को भी नकारात्मक रूप से प्रभावित करती है। इसीलिए रिपोर्ट में कुछ सिफारिशें प्रस्तुत की गई हैं, जैसे कि वनाग्नि की व्यापकता और प्रवृत्ति पर जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को पहचानने और उसके अनुरूप प्रतिक्रिया करने की जरूरत है। वनाग्नि की प्रवृत्ति को समझना चाहिए, साथ ही ईंधन प्रबंधन और वनाग्नि की निगरानी प्रणाली में सुधार किया जाना चाहिए। वनाग्नि से निपटने की नीतियों में स्वदेशी, पारंपरिक और समकालीन अग्नि प्रबंधन प्रथाओं का एकीकरण और समर्थन करने की जरूरत है। वनाग्नि पर अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय सहयोग को मजबूत करने की आवश्यकता है। वनाग्नि के शमन और प्रबंधन के लिए प्रतिक्रियाशील शमन उपायों पर व्यय करके निवेश को संतुलित किया जाना चाहिए। इसके अलावा समुदायों और स्थानीय अधिकारियों को सशक्त बनाया जाना चाहिए।
अगली खबर प्रदूषण से जुड़ी हुई है। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने ईंट भट्टों पर नई अधिसूचना जारी की है। इस अधिसूचना का शीर्षक पर्यावरण संरक्षण संशोधन नियम 2022 है। ये अधिसूचना पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत जारी की गई है। इसमें ईंट भट्टों से होने वाले वायु प्रदूषण को कम करने के उपायों का उल्लेख किया गया है। अधिसूचना की मुख्य विशेषताओं के तहत पार्टिकुलेट मैटर उत्सर्जन के लिए 250 मिलीग्राम प्रति सामान्य घन मीटर का मानक तय किया गया है। मौजूदा ईंट भट्टों को या तो जिगजैग तकनीक या वर्टिकल शाफ्ट में बदला जाएगा और एक दूसरे ऑप्शन के तहत ईंट बनाने में ईंधन के रूप में पीएनजी का उपयोग किया जाएगा। गैर प्राप्ति शहरों यानी नॉन अटेनमेंट सिटी के 10 किलोमीटर के दायरे में स्थित भट्टों के मामलों में ये कार्य एक वर्ष के भीतर किया जाएगा, जबकि अन्य क्षेत्रों में ये दो वर्षों के भीतर किया जाएगा। गैर प्राप्ति शहर ऐसे शहर हैं जो पाँच वर्षों से अधिक समय से राष्ट्रीय परिवेशी वायु गुणवत्ता मानकों यानी national ambient air quality standards NAAQS को पूरा नहीं कर पाए हैं। सभी ईंट भट्टों में पीएनजी, कोयला जलाऊ लकड़ी और कृषि अपशिष्ट जैसे स्वीकृत ईंधन का उपयोग किया जाएगा। पेटकोक, टायर, प्लास्टिक और खतरनाक अपशिष्ट के उपयोग की अनुमति नहीं होगी। ईंट भट्टों को धूल कण उत्सर्जन नियंत्रण दिशा निर्देशों का पालन करना होगा। भारत भट्टों में पकाई गई ईंटों का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। ईंट भट्टों से वार्षिक आधार पर लगभग छियासठ से चौरासी मिलियन टन सीओ और एक लाख टन ब्लैक कार्बन का उत्सर्जन होता है। ये स्थानीय पार्टिकुलेट मैटर और सल्फर डाइऑक्साइड से होने वाले वायु प्रदूषण में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। इसमें जिगजैग तकनीक की बात करें तो इसके तहत ईंटों को भट्टे में इस तरीके से व्यवस्थित किया जाता है जिससे गर्म हवा आड़े तिरछे मार्ग से निकास कर सके। जिगजैग वायु पथ की लंबाई एक सीधी रेखा की लगभग तीन गुनी होती है। ये पथ ईंधन गैसों से ईंटों तक ऊष्मा स्थानांतरण में सुधार करता है। इससे संपूर्ण प्रक्रिया अधिक कुशलता से संपन्न की जाती है। इसके अलावा लंबवत शाफ्ट युक्त ईंट भट्टा प्रौद्योगिकी पकाई गई ईंटों के उत्पादन के लिए एक ऊर्जा कुशल और पर्यावरण अनुकूल दहन तकनीक है। सरकार ने प्रारूप एकीकृत पादप पोषण प्रबंधन विधेयक 2022 प्रस्तुत किया। इस विधेयक का मुख्य उद्देश्य संतुलित उर्वरकों के विकास और सतत उपयोग को बढ़ावा देना है। इसमें जैव उर्वरक, बायोस्टिमुलेंट्स, नैनो उर्वरक और कार्बनिक उर्वरकों का विकास शामिल है। इसमें पर्यावरण और मृदा के स्वास्थ्य की गुणवत्ता को प्रतिकूल रूप से प्रभावित किए बिना भारत की खाद्य एवं पोषण सुरक्षा को बनाए रखा जा सकेगा। उर्वरकों के निर्माण, उत्पादन, वितरण और मूल्य प्रबंधन की प्रक्रिया को सरल बनाना है। इससे व्यवसाय करने की सुगमता में सुधार होगा। साथ ही उच्च उपज वाली और जलवायु स्मार्ट कृषि प्रणालियों में अनुसंधान एवं नवाचार को प्रोत्साहन मिलेगा। विधेयक की मुख्य विशेषताओं की बात करें तो इसके तहत एकीकृत पादप पोषण प्रबंधन प्राधिकरण की स्थापना की जाएगी। इस प्राधिकरण को उर्वरक निर्माताओं के पंजीकरण को विनियमित करने, उर्वरकों की गुणवत्ता के संबंध में तकनीकी मानकों को निर्धारित करने आदि का कार्य सौंपा जाएगा। विधेयक के मुताबिक केंद्र सरकार उर्वरकों का अधिकतम मूल्य तय कर सकती है। इससे उर्वरकों का समान वितरण और उचित मूल्य पर इनकी उपलब्धता सुनिश्चित होगी।
कोई भी व्यक्ति उपयुक्त पंजीकरण प्राप्त किए बिना उर्वरकों के निर्माण, बिक्री, विक्रय के लिए आयात या विपणन नहीं कर सकता है। केंद्र सरकार नियम बनाकर उर्वरकों को एक राज्य से दूसरे राज्य में ले जाने के तरीके निर्धारित कर सकती है। उर्वरकों के सभी आयात का विनियमन किया जाएगा। हालाँकि इस विधेयक से जुड़ी कई चिंताएँ भी हैं, जैसे कि ये सभी उर्वरकों को विनियमित करने का प्रयास करता है। इसमें अमृत पानी जैसे पारंपरिक रूप से उपयोग किए जाने वाले उर्वरक भी शामिल हैं। ये कदम पारंपरिक कृषक समुदायों में असंतोष उत्पन्न कर सकता है। फर्टिलाइजर कंट्रोल ऑर्डर और फर्टिलाइजर मूवमेंट ऑर्डर के कुछ प्रावधानों को रखने से भ्रम उत्पन्न होगा। ये नवाचार को बाधित करेगा। इससे उर्वरक क्षेत्र में लाइसेंस और इंस्पेक्टर राज की वापसी की भी संभावना है। और अगली खबर है आंतरिक सुरक्षा से जुड़ी। केंद्र सरकार मणिपुर में विद्रोही समूहों से बातचीत के लिए तैयार है। हाल ही में रक्षा मंत्री ने मणिपुर में सक्रिय विद्रोही समूहों से हिंसा छोड़ने और बातचीत से समाधान निकालने का सुझाव दिया है। रक्षा मंत्री ने स्पष्ट किया है कि केंद्र सरकार क्षेत्र में स्थायी शांति लाने के लिए उनके साथ वार्ता करने के लिए तैयार है। दरअसल मणिपुर में विद्रोह बढ़ने के पीछे कई कारण हैं। इसके लिए हमें इसके इतिहास में झांकना होगा। भारत संघ में मणिपुर के कथित जबरन विलय, जो कि वर्ष उन्नीस सौ उनचास में हुआ और बाद में इसे पूर्ण राज्य का दर्जा देने में देरी पर कथित असंतोष उत्पन्न हुआ था। इस असंतोष को ही मणिपुर में मेतेई आधारित अलगाववादी विद्रोह जैसे कि यूएनएलएफ और पीएलए आदि के उदय के लिए जिम्मेदार ठहराया जाता है। इम्फाल घाटी में मेतेई समुदाय बहुसंख्यक है, जबकि आसपास के पहाड़ी जिलों में नागा और कुकी समुदाय निवास करते हैं। पड़ोसी राज्य नागालैंड में जारी नागा आंदोलन मणिपुर के पहाड़ी जिलों तक फैल गया है। इसके अधिकांश हिस्सों पर एनएससीएन आईएम का नियंत्रण है। एनएससीएन आईएम की नागालिम राज्य की मांग को मणिपुर की क्षेत्रीय अखंडता के लिए खतरा माना जा रहा है। नागा और कुकी जनजातियों के बीच नृजातीय संघर्ष ने कई कुकी विद्रोही समूहों का गठन किया है। इन संघर्षों की शुरुआत 1990 के दशक में हुई थी। कुकी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन यानी केएनओ और यूनाइटेड पीपल्स फ्रंट यानी यूपीएफ जैसे विद्रोही संगठन मणिपुर में कुकी जनजाति के लिए एक अलग राज्य की मांग कर रहे हैं। इन्हीं सब अलगाववादी आंदोलनों को देखते हुए सरकार ने उग्रवाद को नियंत्रित करने के लिए कई उपाय किए हैं। जैसे कुकी संगठनों ने वर्ष 2008 में केंद्र और मणिपुर सरकार के साथ सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन समझौता किया था। हालाँकि प्रमुख मणिपुर आधारित संगठन अब भी बातचीत के लिए तैयार नहीं हुए हैं। वर्ष 2020 में नागा और कुकी समुदाय ने संघर्ष विराम का आह्वान करते हुए विवादास्पद मुद्दों को शांतिपूर्वक ढंग से सुलझाने के लिए एक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए थे। संपूर्ण मणिपुर को 1980 में अशांत क्षेत्र के रूप में घोषित किया गया है। इसके अलावा क्षेत्र में सशस्त्र बल विशेष शक्तियाँ अधिनियम अफसपा लागू किया गया है और समर्पण सह पुनर्वास कार्यक्रम की शुरुआत की गई है।
और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। सलाहकार समिति। केंद्रीय कोयला मंत्री की अध्यक्षता में कोयला मंत्रालय की संसदीय सलाहकार समिति की बैठक संपन्न हुई। इस बैठक का आयोजन कोयला या लिग्नाइट कंपनियों द्वारा पर्यावरणीय मानदंडों के अनुपालन की स्थिति पर चर्चा करने के लिए किया गया था। ये सलाहकार समितियां केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों या विभागों से संबद्ध होती हैं। इनमें संसद के दोनों सदनों के सदस्य शामिल होते हैं। इन समितियों का गठन संसदीय कार्य मंत्रालय द्वारा किया जाता है। संबंधित मंत्रालय संसद के सत्र के दौरान और सत्रों के मध्य की अवधि में बैठकें आयोजित करने की व्यवस्था भी करता है। इन समितियों की सदस्यता स्वैच्छिक होती है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन। हाल ही में श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन के शुभारंभ की छठी वर्षगांठ मनाई गई। इस मिशन का शुभारंभ वर्ष 2016 में किया गया था। इसकी शुरुआत देश में समग्र रूप से 300 क्लस्टर विकसित करने के लिए की गई थी। इसका उद्देश्य आर्थिक, सामाजिक और भौतिक अवसंरचना सुविधाएं प्रदान करना है। अब तक ग्रामीण विकास मंत्रालय ने इस मिशन के तहत दो सौ छियानवे क्लस्टरों को अनुमोदित किया है। ये मिशन स्थानिक योजना के माध्यम से क्लस्टर आधारित एकीकृत विकास पर केंद्रित है। इसके तहत देश के ग्रामीण क्षेत्रों में रूर्बन क्लस्टरों की पहचान की जाती है। ये क्लस्टर शहरीकरण के बढ़ते संकेत जैसे जनसंख्या घनत्व में वृद्धि और गैर कृषि रोजगार के उच्च स्तर को दर्शाते हैं। जनजातीय अनुसंधान संस्थान। राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान और भारतीय आदिम जनजातीय सेवा संगठन ने एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। ये समझौता ज्ञापन भारतीय आदिम जनजातीय सेवा संगठन को जनजातीय अनुसंधान संस्थान के संसाधन केंद्र के रूप में विकसित करने से संबंधित है। आपको बता दें कि भारतीय आदिम जनजातीय सेवा संगठन की स्थापना वर्ष 1948 में की गई थी। इसे एक प्रख्यात सामाजिक कार्यकर्ता ठक्कर बापा ने स्थापित किया था। इसका लक्ष्य भारत के जनजातीय समुदायों के सर्वसमावेशी और सर्वांगीण उत्थान में सहयोग करना है। जनजातीय अनुसंधान संस्थान जनजातीय कार्य मंत्रालय का एक राज्य स्तरीय अनुसंधान निकाय है। जनजातीय अनुसंधान संस्थान जनजातीय विकास, जनजातीय सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण, जनजातीय लोगों की क्षमता के निर्माण आदि के लिए एक थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है। वर्तमान में 26 जनजातीय अनुसंधान संस्थान जनजातीय कार्य मंत्रालय द्वारा समर्थित हैं। खजुराहो नृत्य महोत्सव। खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजन मध्य प्रदेश सरकार प्रतिवर्ष खजुराहो में करती है। ये महोत्सव भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैलियों पर केंद्रित है। इसमें देश और दुनिया के प्रसिद्ध कलाकार उत्सव के दौरान अपनी नृत्य प्रस्तुतियां देते हैं। इस महोत्सव की शुरुआत वर्ष 1975 में हुई थी। खजुराहो चंदेल शासन के दौरान बनाए गए मंदिरों के लिए विख्यात है। इन मंदिरों का निर्माण कार्य 950 से 1050 के बीच अपने उत्कर्ष पर था। ये मंदिर हिंदू धर्म और जैन धर्म से संबंधित हैं। इन्हें यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थलों के रूप में मान्यता प्राप्त है।
और आइए बात करते हैं सुर्खियों में रहे व्यक्तित्व के बारे में। यू तीरथ सिंह। यू तीरथ सिंह 19वीं शताब्दी की शुरुआत में एक खासी सरदार थे। उन्होंने खासी पहाड़ियों पर अंग्रेजों के नियंत्रण के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की थी। उनमें योद्धाओं को संगठित करने की विशिष्ट क्षमता थी और वे गोरिल्ला युद्ध रणनीति में महारत के लिए विख्यात थे। उन्होंने वर्ष अठारह सौ उनतीस-तैंतीस में एंग्लो खासी युद्ध में भाग लिया था। वे इस युद्ध में घायल हो गए थे और इन्होंने पास की गुफाओं में शरण ली थी। यहाँ अंततः अंग्रेजों ने इन्हें कैद कर लिया था और ढाका भेज दिया था। इनकी पुण्यतिथि प्रतिवर्ष 17 जुलाई को मनाई जाती है। मेघालय में इनकी पुण्यतिथि को प्रतिवर्ष राज्य के अवकाश के रूप में मनाया जाता है। यू तीरथ सिंह एक सच्चे देशभक्त और निस्वार्थ सेवा वाले वीर पुरुष थे। मातंगिनी हजारा। मातंगिनी हजारा को प्रेम पूर्वक गांधी बूढ़ी के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने महात्मा गांधी से प्रेरित होकर भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया था। मातंगिनी हजारा ने असहयोग आंदोलन में भाग लिया था। उन्हें नमक कानून तोड़ने के लिए गिरफ्तार भी किया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान तिहत्तर वर्ष की आयु में उन्होंने तामलुक पुलिस स्टेशन पर कब्जा करने के लिए 6000 समर्थकों के जुलूस का नेतृत्व किया था। इस जुलूस में ज्यादातर महिला स्वयंसेवक थी। जैसे ही वो आगे बढ़ी, अंग्रेजों ने उनकी गोली मारकर हत्या कर दी, लेकिन इसके बावजूद भी अंतिम सांस तक उन्होंने तिरंगे को नीचे नहीं गिरने दिया। वे गांधीवादी और सामाजिक कार्यकर्ता थीं। उन्होंने अछूतों के लिए कार्य किया। अधिक आयु के बावजूद भी वे स्वतंत्रता के लिए दृढ़ संकल्पित और साहसी महिला थी। और आइए बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थान के बारे में। जॉर्डन। पुरातत्वविदों को जॉर्डन के पूर्वी रेगिस्तान में एक सुदूर नवपाषाण स्थल पर 9000 वर्ष पुराना एक पवित्र भवन मिला है। जॉर्डन लगभग स्थलरुद्ध देश है। इसकी अकाबा की खाड़ी के रूप में एक छोटी सी तटरेखा है। अम्मान इसकी राजधानी और इसका सबसे बड़ा शहर है। जॉर्डन के तीन प्रमुख भौगोलिक क्षेत्र हैं: सीरियाई मरुस्थल, जॉर्डन नदी के पूर्व में उच्च भूमि और जॉर्डन घाटी। जॉर्डन नदी जॉर्डन को प्राचीन फिलिस्तीन से अलग करती है। ये नदी हेरमोन पर्वत की ढलानों से निकलती है और डेड सी में मिल जाती है। डेड सी एक स्थलरुद्ध लवणीय झील है। ये इजराइल और जॉर्डन के बीच स्थित है। जॉर्डन का उच्चतम बिंदु है माउंट रेम, जो एक हजार सात सौ चौवन मीटर है, जबकि इसका निम्नतम बिंदु है जॉर्डन घाटी, जो मृत सागर में समुद्र तल से लगभग 430 मीटर नीचे स्थित है। ये पृथ्वी की सतह पर सबसे निचला प्राकृतिक बिंदु है। दूसरा स्थान है गोलन हाइट्स। इजराइल ने गोलन हाइट्स पर युद्ध विराम रेखा के पास एक सीरियाई शहर पर बमबारी की है। गोलन हाइट्स एक सामरिक पठार है। ये इजराइल और सीरिया के बीच स्थित है। इसके दक्षिण में जॉर्डन और उत्तर में लेबनान स्थित है। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ के मध्य पूर्व युद्ध के दौरान इजराइल ने इस पर अधिकार कर लिया था। गोलन हाइट्स को संयुक्त राष्ट्र ने सीरिया के हिस्से के रूप में मान्यता दी है। गोलन हाइट्स सार नदी द्वारा विभाजित दो भूगर्भीय रूप से अलग क्षेत्रों से बना है, गोलन हाइट्स और माउंट हेरमोन रेंज। गोलन जलग्रहण क्षेत्र को जॉर्डन नदी और गैलीली सागर से जल प्राप्त होता है।
और आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रहे सैन्य अभ्यास के बारे में। मिलन 2022 भारतीय नौसेना के द्विवार्षिक बहुपक्षीय अभ्यास मिलन का नवीनतम संस्करण विशाखापत्तनम में शुरू होने वाला है। इस अभ्यास में 40 से अधिक देश भाग लेंगे। ये अब तक की सबसे बड़ी भागीदारी होगी। इसकी शुरुआत पहली बार वर्ष उन्नीस में अंडमान और निकोबार कमान में की गई थी। इसके प्रथम संस्करण में भाग लेने वाले चार देश थे इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका और थाईलैंड। कोबरा वॉरियर 22 कोबरा अभ्यास ब्रिटेन की रॉयल एयरफोर्स द्वारा आयोजित किए जाने वाला सबसे बड़ा वार्षिक अभ्यास है। और अंत में बात करेंगे ईस्टर्न ब्रिज सिक्स की। ये भारत और ओमान के बीच द्विपक्षीय अभ्यास का छठा संस्करण है। ईस्टर्न ब्रिज छह वायुसेना अभ्यास वायुसेना स्टेशन जोधपुर में आयोजित किया जा रहा है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए, क्योंकि कोविड अभी पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ है, इसलिए अपना और अपनों का विशेष ध्यान रखें, टीकाकरण अवश्य करवाएं। और इसी अपील के साथ विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।